Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, जहां हम बातें करते हैं fashion, beauty, lifestyle, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर। मैं आपके साथ शेयर करती हूं अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का वीडियो थोड़ा सा सवालों से भरा हुआ है। बहुत सारे लोगों के सवाल थे, जो लोग नए हैं उनके भी थे, जो लोग पुराने हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो बार बार होता है ना कि किसी व्यक्ति को पिंच करने में मज़ा आता है, तो कुछ ऐसे भी लोग थे। तो सबके मिले जुले से सवाल हैं, तो, तो मुझे लगा सबके जवाब दे ही देती हूँ। सबसे पहला जो सर्वप्रथम सवाल है, जिसे मैं क्लियर कर चुकी हूँ ऑलरेडी, जो लाइव वीडियो में क्लियर हो चुका है, जिसे मैं नवरात्रि के प्रथम दिवस की पूजा विधि में भी क्लियर कर चुकी हूँ। अब समस्या ये है कि मैं मतलब गारंटी से इस बात को कह सकती हूँ कि आप लोग वीडियो को पूरी तरीके से नहीं देखते। उसके पीछे का बड़ा कारण मैं अभी बता देती हूँ, इसी वीडियो में बता दूँगी, आगे बता देती हूँ। और इसे भी मुझे लगता है आप लोग पूरा नहीं देखेंगे, उसके बाद फिर कमेंट करेंगे। तो हो क्या रहा है, बार बार आप लोग कोई चीज़ याद दिला दे रहे हैं, उससे मुझे बहुत तकलीफ हो जा रही है। मैं जिस चीज़ को जितना भूलने की कोशिश कर रही हूँ, आप लोग उतना ही याद दिला दे रहे हैं। सबसे पहला जो समस्या है वो ये है कि कौन से विग्रह खंडित हुए हैं। तो जी लक्ष्मी जी और विष्णु जी खंडित हो गए। कैसे खंडित हो गए मैं आपको बता दूँ। नवरात्रि के एक दिन के पहले एक दिन, ठीक है, मतलब जैसे कि परसों नवरात्रि है, तो आज शाम को जो है वो मैं साफ़ सफाई कर रही थी, तो मुझे लगा मंदिर साफ़ कर लूँ, थोड़ा सा डेकोरेशन कर लूँ, और कुछ विग्रह मैंने मंदिर के बाहर निकाले, मुझे लगा इनको तैयार कर दूँ। उसी समय मैं तैयारी कर रही थी और तब तक जो है वो एक चूहा भागते हुए आया, मैंने नहीं देखा, वो जो लड्डू गोपाल की अलमारी है उसके नीचे से भागते हुए मंदिर के नीचे से आया, वो मेरे पैर पे अचानक से चढ़ गया और मैं उससे इतना डर गई, इतना डर गई कि मैं मतलब घबरा गई एकदम से। मेरा तुरंत ही मतलब मैं थोड़ा सा, जिनका ब्लड प्रेशर डाउन होता है वो समझ सकते हैं इस स्थिति को, उनको घबराहट बहुत तुरंत हो जाती है। मुझे बहुत तेज़ी से घबराहट हो गई और मैं गिर गई वहीं के वहीं। मेरा हाथ इस तरीके से लगा तो विष्णु जी नीचे गिर गए मंदिर से। चूँकि नीचे अगर कोई कपड़ा लगा होता या कुछ बिछा होता तो शायद ये घटना ना होती। तो गिरने से विग्रह खंडित हो गए। आशा करती हूँ कि दोबारा आप इस प्रकार के कमेंट नहीं करेंगे। जिन्हें जानकारी, जो कई नए हैं उन्हें कैसे पता होगा। मान लीजिए किसी ने कल ही सब्सक्राइब किया, किसी ने परसों सब्सक्राइब किया, तो उसे का तो पूछना वाजिब है। लेकिन मैं देख रही हूँ जो लोग पुराने हैं वो भी पूछ रहे हैं, जो लोग इंस्टा पे जुड़े हुए हैं, कह चुकी हूँ उसके बाद भी पूछे। मतलब मैंने इंस्टा पे स्टोरी तक शेयर कर दी है कि मैं नवरात्रि की वीडियो में बता चुकी हूँ, मैं लाइव वीडियो में बता चुकी हूँ, जाकर उसको चेक कर लीजिए। वो स्टोरी अब भी पड़ी हुई है, लेकिन उसको देखे बिना ही क्या हो गया, कैसे हो गए, क्यों हो गया, मतलब एक कष्ट होता ना दिल में, ऑलरेडी बहुत तकलीफ़ है, अब उसे बार बार याद करके तो और ज़्यादा तकलीफ़ जो है मेरी बढ़ जा रही है। तो ऐसे हो गए। अब नए विग्रहों का क्या है मैं आपको बताऊं, मैंने अपने जो विग्रह वाले भैया हैं उनसे बात की, मेरी बात हुई, लेकिन इतने जल्दी तैयार हो पाना संभव है ही नहीं, क्योंकि कोई एक विग्रह के लिए तो सांचा चलाएगा नहीं, मशीन चलाएगा नहीं, भट्टी चलाएगा नहीं, ऐसा तो है नहीं। देखिए मैं झूठ थोड़ी बोलती हूँ, ऐसा थोड़ी है कि वो ऐसे ऐसे ठोकेगा बन जाएंगे। पूरी भट्टी प्रॉपर गर्म करेगा, प्रॉपर पीतल पिघलाएगा, तब जाकर कहीं वो बनेंगे।
चूँकि मेरे पुराने वाले भी सॉलिड में थे, बहुत गज़ब का वेट था उनका, और ये भी सॉलिड है, इसी वजह से इतने गिरने के बाद उनके हाथ खंडित हुए हैं, ठीक है। दोनों तरफ के उनके हाथ खंडित हो गए थे, हल्का सा ब्रेक आ गया था, इतने मजबूत होने का नहीं तो बहुत तड़ाक से मूर्ति गिरी थी, तो इस तरीके से, ठीक है। अब वो दिवाली तक तो उन्होंने मना कर दिया, बोला दिवाली के बाद हम देखेंगे क्या हो सकता है, चूँकि सीजन का तो समय है ही, लेकिन आदमी अपना काम पहले निपटा लेता है। तो अब उनके पास, क्योंकि वो कारीगर हैं, वो कोई दुकानदार <laughs> नहीं है, कारीगर हैं, तो वो ऑर्डर से माल तैयार करते हैं। तो जो ऑर्डर आए होंगे वो अपना निपटा चुके होंगे, इस समय के लिए तैयार थोड़ी बैठे रहते हैं। तो अब वहाँ तो हो गया है मना। आ, हमारी दीदी ने सलाह दी थी कि श्रेया ऐसा करो मार्बल में ही ले लो। तो मार्बल में मैंने मार्बल वाले भैया से बात की तो उन्होंने भी वही बोल दिया कि इतने जल्दी तैयार हो पाना तो संभव नहीं है, कम से कम डेढ़ महीने लग जाएगा। अच्छा, फिर मैंने अपने गुरुजी से बात की तो उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने कहा ना मार्बल के जो है आप नहीं ले सकते हैं, क्योंकि लक्ष्मी जी का एक ऐसा विग्रह होता है जिनकी प्राण प्रतिष्ठा धातु के अंदर ही करना चाहिए, वो सोना हो, चांदी हो, पीतल हो, तांबा हो, इन धातुओं के अंदर ही होना चाहिए। तो अब तो पत्थर वाला तो मामला मैंने कैंसिल ही कर लिया है। अब देखती हूँ क्या करती हूँ। कुछ लोग कह रहे हैं दीदी ऑनलाइन मिल रहा है, तो मुझे बहुत डर लग रहा है। देखिए ऐसा है ना, वो जो चीज़ मिल रही है ना वो वहीं से बन के आती है जहाँ से मैं लेती हूँ, मुझे पता है कि क्या मिल रहा है। वो दो हज़ार में पीतल नहीं आता है, मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ। मैं हाँ, सब लोग बहुत कह दी थी विश्वास है ये वो, मैं समझ रही हूँ है दो हज़ार में पीतल नहीं आता, मैं आपको बता दूँ, क्योंकि पीतल कई प्रकार का होता है, बर्तन का पीतल अलग होता है, विग्रह का पीतल अलग होता है, डेकोरेशन के सामान का पीतल अलग होता है। तो इसलिए मुझे बहुत डर है, और चूँकि मैं डायरेक्ट कारीगर को जानती हूँ इसलिए मुझे पता है कि क्या बन के आ रहा है और उन दुकानों पर क्या मिल रहा है। तो हज़ार दो हज़ार रुपये में तो विग्रह नहीं आते, बात बहुत अच्छे से जानती हूँ। और ऐसा भी नहीं कि विग्रह दो हज़ार में नहीं आते, विग्रह पाँच सौ में भी आते हैं, लेकिन साल दो साल चार साल बाद वो कष्टकारी होते हैं, तब हमें समझ में आता है कि यार ये हमने क्या कर दिया। तो मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाह रही, अब दिमाग जो है वो काम कर ही नहीं रहा है, क्या करूँ, परेशान हूँ। विग्रह वाले भैया से बात हुई है, कुछ व्यवस्थाएं हैं उनके पास, लेकिन उनमें कुछ अड़चने हैं, तो वो अड़चने ख़त्म हों तो कुछ समझ में आगे की लाइन बने कि हाँ ये ये नहीं तो ये हो सकता है, पहली चीज़। अब दूसरी चीज़ जो है बड़ी वो ये है, जैसे मैंने आपको क्लियर कर दिया। <laughs> दूसरी चीज़ जो कमेंट आ रहा था बार बार वो आ, मेरे दिमाग से भी स्लिप कर गया। चलिए उसके पहले हम एक चीज़ और ले लेते हैं। बहुत सारे सब्सक्राइबर्स का कमेंट आ रहा था कि दीदी हमारी अखंड ज्योत इस कारण के वजह से जो है बुझ गई, हमारी अखंड ज्योत इस प्रकार के वजह से बुझ गई, बत्ती से बुझ गई, या ऐसा हुआ वैसा हुआ। देखिए जैसा भी हुआ, अखंड का मतलब होता है हमने कोई चीज़ शुरू की, जब तक वो पूर्ण ना हो जाए तब तक उसको ना तो रुकना चाहिए ना बुझना चाहिए, उसे अखंड कहते हैं। तो अगर वो बीच में समाप्त हुई तो कहीं ना कहीं वो अखंड ज्योत अब नहीं रही हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो खंडित हो गई हैं, वो अखंड ज्योत अब नहीं रही हैं। आप उन्हें एज ए दीपक जलाते रहिए, करिए क्या कि उनका जो दान है, दान ज़रूर निकाल दीजिए उनके नाम से कि हमारा अखंड दीपक जो हमने प्रज्वलित किया था वो इतने दिन अखंड जल के समाप्त हो गया और इस हिसाब से अब हम इसका दान जो है वो निकाल देते हैं। जो भी भूल चूक हुई हो, गलती हुई हो, ईश्वर उसे क्षमा करें और उसका दान ब्राह्मण देव को दें, ये ध्यान रखिएगा। अखंड जोत जब बुझे तो इसका दान आप ब्राह्मण देव को कह कर दें, बता दें उनको कि हे ब्राह्मण देवता, हमने ऐसे ऐसे जलाया था, वो इस इस कारण वजह से ऐसा हो गया, तो इसका दान हम आपको दे रहे हैं। देखिए, पाप को या किसी भी कर्म को छुपाना नहीं चाहिए। कोई भी कर्म हो, आपने अच्छा किया वो भी लोगों को बताइए। जैसे हम अपनी अच्छी चीज़ों की व्याख्या करते हैं वैसे हम अपनी बुरी चीज़ों की व्याख्या करनी चाहिए। पूजा पाठ से जुड़ा कोई भी कर्म है उसकी व्याख्या कर देनी चाहिए, उसे छुपा के नहीं रखना चाहिए। ये नहीं मन में होना चाहिए कि हम इसको बताएंगे ऐसा, तो हमारे चैनल पर तो बहुत ही बढ़िया और समझदार लोग हैं, इस बात को मतलब इतने अच्छे से समझते हैं, आके मुझे बता देते हैं। इसलिए मैंने देखिए किसी का नाम नहीं लिया, मैं लेना भी नहीं चाह रही थी, अच्छा नहीं लगता। बहुत सारे लोगों ने बताया दीदी ऐसा हो गया ऐसा, कोई बात नहीं, होता रहता है। देखिए एक्सपीरियंस आते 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 आता है। जब इस बार देखिए क्या कमी से बुझा, आप आगे जब आप रखेंगे ना तो वो कमी आपको पता रहेगी, तो फिर आगे आप ध्यान रखेंगे, फिर उसके आगे जब रखेंगे तो आपको वो कमी भी आती है। जैसे हमारे एक सब्सक्राइबर्स हैं, उन्होंने एक दीपक रखा था मिट्टी का, वो हल्का सा लीक कर रहा है। तो देखिए मिट्टी के बर्तनों में डर तो होता ही है कहीं ना कहीं। पहले मैंने भी एक बार रखा था, मेरा भी लीक करके आप समझिए कि वो नवरात्र ऐसी थी कि अब नवरात्र में मुझे दो से ढाई लीटर जो है तिल का तेल लगता, पूरी नवरात्र निकल जाती है। और वो नवरात्र ऐसी थी कि सात लीटर तेल लग गया था, क्योंकि वो लीक होता जा रहा था, लीक होता जा रहा था। मैं रोज़ उस पर टिश्यू पेपर लगाती थी, दो मिनट बाद गीला होता था, फिर उसको फेंकती थी। तो ऐसा हो जाता है, कोई बात नहीं, ये बहुत समस्या का कारण नहीं है। ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा पाप कर दिया आपने, आपको बहुत बड़ा दोष लग गया, ऐसा कुछ नहीं है। आप घबराएं मत, बस आप उसका दान अवश्य निकाल दें, ठीक है। तो एक जो है सबसे बड़ी चीज़ थी वो ये थी। दूसरी जो विग्रहों के लिए बार बार कमेंट था, कौन से विग्रह टूटे, कैसे विग्रह टूटे, वो। अब आते हैं तीसरे कमेंट पर। ये सभी लोगों के लिए है, ये किसी एक व्यक्ति को, ये हर उस व्यक्ति के लिए है जिसने वीडियो में कमेंट किया कि आपके पास क्या दो दुर्गा जी हैं, आप तो बड़ा झूठ बोलती हैं, आपने तो कहा था कि वो दुर्गा जी जो हैं वो हम श्रृंगार करके बिठा देंगे और उसके बाद नहीं हिलाएंगे। कम से कम बुद्धि विवेक का तो प्रयोग करिए, दिमाग का तो प्रयोग करिए कि लाइव वीडियो में वही श्रृंगार दिखा जिस श्रृंगार को मैंने चौकी लगा कर दिखाई, अब भी हर वीडियो वही श्रृंगार दिख रहा है। हर वीडियो में, हर श्रृंगार की वीडियो में मैंने ये बोला, मैं जानती थी ये कमेंट आएगा, पिछले साल आया था, मैंने गलती कर दी थी, नहीं बोला था, लेकिन इस साल हर वीडियो में ये बात मैंने कही है कि भैया इनका श्रृंगार मैं पहले शूट कर रही हूँ, नौ दिन तक अपनी देवी को मैं नहीं हिलाती, ये श्रृंगार नवरात्र के पहले शूट किया हुआ है। अच्छा देखिए, पहली चीज़ तो ये हो गई, ये बात मैं वीडियो में बोल रही हूँ। अब हो क्या रहा है, वीडियो को बढ़ा बढ़ा के बढ़ा बढ़ा के देख ले रहे हैं, तो जो मेन चीज़ है वो छूट जा रही, तो पता ही नहीं चल रहा है, फिर कमेंट कर करके परेशान कर रहे हैं। अब उसके आगे दूसरी बात देखिए, वही मैंने कहा ना बुद्धि विवेक का प्रयोग नहीं करते।
जिस चौकी पर उनका श्रृंगार हुआ है, करके दिखाया है, उसमें दीवार का वॉलपेपर आ रहा है, ठीक है। दूसरा क्या आ रहा है, लड्डू गोपाल की चौकी आ रही, जबकि इस समय स्थिति है कि लड्डू गोपाल ना तो अपनी चौकी पर बैठ रहे हैं और जहाँ वॉलपेपर लगा वहाँ डेकोरेशन हो गई, तो दुर्गा जी को बिठाने की उस स्थान में वीडियो शूट करने की जगह ही नहीं बची है। तो इतनी सब चीज़ें हैं, आप लोग कृपया करके, मैं अगर इस टाइप की कोई स्थिति है जो भी कमेंट कर रहा है, मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी, वीडियो को पूरा देखा करिए। आप लोगों के मोस्टली सवाल के जवाब जो है मैं वीडियो के अंदर ही देती हूँ। समस्या ये है कि वीडियो पूरी देखनी नहीं है, बीच में कमेंट कर देना है, उस वजह से कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जा रहा है कि अरे ये कैसे, अरे वो कैसे, दो देवी जी हैं क्या और झूठ बोल रही हैं। मैं झूठ नहीं बोलती, इस चैनल पर सभी लोग जानते हैं, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इस बात को ना जानता हो। मैं अपनी, भाई मैं अपनी बहुत तारीफ़ नहीं करती, बट मैं आपको बता रही हूँ, देखिए मैं झूठ नहीं बोलती, ना मैं झूठ बोलती हूँ ना झूठ सुनना पसंद करती हूँ। कोई मुझसे झूठ बोलता है मैं उसे समझ लेती हूँ, लेकिन उस बात को मैं एहसास नहीं दिलाती कि तुमने झूठ बोला, बस मैं समझ लेती हूँ, फिर उस व्यक्ति से एक उचित दूरी तय कर लेती हूँ। मेरा नेचर बहुत ही दूसरे टाइप का है, आप यकीन जानिए, ऐसा कुछ भी नहीं। मैं आपको एक छोटी सी घटना सुना दूँ, एक बता देती हूँ इसी वीडियो में। एक्चुअली आप लोगों ने इस तरह की बात की तो मैं उसी से रिलेटेड, एक देवी जी का विग्रह मेरे पास रखा हुआ था। एक लोग थी दिल्ली से, उनका फ़ोन मैसेज आया, दीदी हमको दे दीजिए दे दीजिए। फ़िलहाल मैं इंटरेस्टेड नहीं थी, मैंने खुद से, वो अगर इस वीडियो को देख रही होंगी तो वो भी समझ रही होंगी मैं गलत नहीं बोल रही, तो मैं इंटरेस्टेड नहीं थी। उनका पाँच छः बार मैसेज आया तो रखी हुई थी, मैं कहा चलिए ठीक है, क्योंकि जिनका मुझसे बात हुई थी उनका तो रखा था, मुझे डर था कहीं ऐसा ना हो कि उनका मैसेज मेरे पास आ जाए, बाद में वो मुझसे कहें। खैर उनका मैसेज आ गया कि हम लॉकडाउन की वजह से दीदी कुछ कमी आ गई, हम नहीं ले पाएंगे। मगर ठीक है, तो फिर मैंने उनसे बात करके उनको वो विग्रह दे दिया और विग्रह जो है उनके यहाँ चला गया। अच्छा, मेरी कमी क्या रह कि मैं आपको बताऊँ, वो विग्रह कारीगर के यहाँ से बन के आया, मैंने उसे पन्नी से नहीं खोला। खोलने का मतलब भी नहीं बनता, क्योंकि ना तो मैं अपने लिए लाई थी और ना ही ऐसा था कि मैं आप लोगों से कहती देखिए ये विग्रह लाई हूँ मैं अपने जो है उनको दूंगी उनको दूंगी, ऐसा भी कोई मकसद नहीं था मेरा। तो खैर वो पन्नी में एज it is जैसे रखा था वैसे ही उन मैडम ने भी खोला। अगर वो वीडियो देख रही होंगी इस बात को वो भी जान रही हैं, तो उन्होंने भी एज it is खोला। बाद में मैंने कहा भी कि आप जो कमी बता रही हैं मैंने खोल के देखा ही नहीं, अगर खोल के देखा होता तो मैं खुद नहीं भेजती। अब दिक्कत क्या थी कि उन्होंने विग्रह रखा, विग्रह हल्का सा शेर के पैर हल्के से अप डाउन होंगे तो हल्का सा हिल रहा होगा। अब उन्होंने कहा कि नहीं तो अनबैलेंसिंग है, हम नहीं ले पाएंगे। तो मुझे लगा, मुझे मैंने अपने स्तर से समझाने की कोशिश की कि देखिए अनबैलेंसिंग है तो आप हल्का सा पेपर का टुकड़ा लगा लीजिए, रखी रहेंगी। उन्होंने कहा नहीं नहीं हम ये नहीं कर पाएंगे ये। फिर मैंने अपने कारीगर से पूछा तो कारीगर बोला यार कोई बड़ी समस्या नहीं है, चाहे तो शेर के पैर को हल्का सा फाइल कर लें, नवरात्र वो प्राण प्रतिष्ठा के पहले बराबर हो जाएंगे, या फिर उसमें एमसी लगा लें। खैर मैंने उन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन उनकी बातचीत से मुझे समझ में आ रहा था कि वो इस बात को नहीं समझेंगे। अब आप समझिएगा, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा।
जीएसटी लगाकर मैं उस विग्रह को लेकर आई थी और यहाँ से मैंने कोरियर चार्ज देकर विग्रह को भेजा था। लेकिन अगर वो मैडम सुन रही होंगी इस बात को, जो उनकी बातचीत का टोन था, जो स्थिति बातचीत की थी, उससे मैं बहुत कुछ समझ रही थी। पहले मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि ऐसा है, इनका डिलीवरी चार्ज काट के इनका पैसा ट्रांसफ़र कर दीजिए। हस्बैंड बोले कि नहीं, तुम नहीं समझ रही हो कि तुम कितनी बड़ी समस्या अपने सीने पे मोल ले लोगी, इस तरह की समस्याओं को फ़ौरन हटाना चाहिए, भाड़ में जाए, दो चार सौ रुपये से तुम बहुत अमीर या बहुत ज़्यादा गरीब नहीं हो जाओगी। अगर वो खुद अपने आप में गंभीर होंगी तो खुद ही कह देंगे कि दीदी डिलीवरी चार्ज आप ले लीजिए क्योंकि आपने भेजे थे। मैं उनकी बात से सहमत हूँ और आप जानिए कि उन्होंने मुझे जितने पैसे दिए थे, मैं बार बार कह रही हूँ, कोट कर रही हूँ, अगर वो इस वीडियो को देख रही हूँ उनको पता होगा। बात मैंने उनसे कही भी कि देखिए मैंने डिलीवरी चार्ज भी नहीं काटा है, वो इसलिए कि अगर वो गंभीर होंगी तो वो खुद से इस बात को कहेंगी ना। उन्होंने कहा, मैंने उनके पास ज़रूर कह दी कि मैडम मैंने इसमें डिलीवरी चार्ज नहीं काटा है, आपके जितने पैसे आपने मुझे दिए थे मैंने सब वापस कर दिए। मेरी जगह कोई और व्यक्ति होता फ़ौरन जीएसटी काट लेता उसकी और फ़ौरन जो है डिलीवरी चार्ज काट लेता, पैसे तो सब मेरे हाथ में ही थे। लेकिन फिर भी मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, एज it is जितने पैसे उन्होंने मुझे दिए थे एज it is मैंने उनको उतने ही पैसे वापस कर दिए। और बाद में वो दुर्गा जी का विग्रह पायल दीदी के आ गया है और पायल दीदी ने उन्हें रख लिया है। तो जानते हैं ऐसी स्थितियाँ खड़ी होती हैं। मैं आपसे कह रही हूँ ना कि मैं बहुत ज़्यादा झूठ नहीं बोलती, बहुत लाव लपेट की बात नहीं करती, बहुत फालतू की बातें मैं करती ही नहीं हूँ, कोई मतलब ही नहीं बनता ना। धोखा देना अच्छा होता है, जो व्यक्ति धोखा देता है वो व्यक्ति धोखा खा भी जाता है, इसलिए धोखा देना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। आप लोगों से हमेशा मैं यही कहती हूँ, मैं झूठ नहीं बोलती, इस बात को मैं कैसे आपको यकीन दिलाऊँ, याद रखिए। देखिए महिलाओं को लोगों ने बहुत तरीके से कह रखा है, महिलाओं की ज़बान का भरोसा नहीं होता, ये वो। मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं है, मेरी ज़बान की जो वक़्त है मैं बहुत अच्छे से समझती हूँ। एक बार किसी से कोई ज़बान कर देती हूँ, दुनिया यहाँ की वहाँ हो जाए, मैं अपनी ज़बान से नहीं हट सकती। उसका मैं आपको एक उदाहरण दे देती हूँ। <laughs> हमारी सब्सक्राइबर ही हैं, देख रही होंगी वीडियो को तो कहेंगे देखिए दीदी ने बात कह दी। कोई बात नहीं, देखिए कभी कभी अपने आप को साबित करने की ज़रूरत पड़ जाती है, आवश्यकता नहीं है लेकिन लोगों की बातों से पड़ जाती है। जिस तरह कमेंट आ रहे थे ना, बहुत झूठ बोलती हैं, ये है वो है। जवान की बात अगर मैं कहूँ आपसे तो हमारे परिवार के एक सदस्य, उन्होंने मुझसे कहा दीदी आप अपने जैसे शंकर जी, पार्वती जी, राम दरबार, लक्ष्मी विष्णु जी बनवा दीजिए। खैर उन्होंने मुझसे कहा, मैंने उनसे कोई एडवांस नहीं लिया, एज ए जवान उन्होंने कर दी, एज ए जवान मैं गई, इतना विग्रह बनवा लाई, अच्छा खासा मोटा रकम मैंने उस विग्रह में फंसा दी। बाद में उन्होंने कहा दीदी आप ऐसा करिए लक्ष्मी विष्णु जी और राम दरबार भेज दीजिए। खैर मैंने वो भेज भी दिए, उन्होंने मुझे पैसे भी दे दिए, बहुत भली महिला थी वो, उन्होंने पैसे दे दिए, मैंने भी यहाँ से भेज दिए। उसके बाद कुछ कारण फंसा कि शंकर जी पार्वती जी मेरे पास बने रखे रह गए। अब मेरा दिमाग जो है वो बड़ा ख़राब कि यार ये तो अब उनको देख देख के मुझे अजीब सा लग रहा था, यार इनकी पूजा नहीं हो रही, रखे हुए अच्छा चूँकि किसी और के विग्रह हैं तो मैं उनकी पूजा भी नहीं कर सकती। फिर क्या हुआ, लॉकडाउन हो गया। अच्छा उनके भी लक्ष्मी विष्णु जी जो है वो लॉकडाउन में ही पहुँच पाए थे, बड़ी मुश्किल से, बाईगॉड बड़ा समस्या खड़ी हो गई थी उस समय।
तो खैर वो रखे रखे रखे। अब आप सोचिए पूरा लॉकडाउन निकल गया। फिर उन्होंने मुझसे कहा कि दीदी लक्ष्मी विष्णु जी भेज दीजिए। फिर मैं किसी में व्यस्त हो गई, वो शंकर जी पार्वती जी, मैं व्यस्त हो गई। मैंने उनसे सिर्फ इतना कहा था कि आप निश्चिंत रहिए, मेरी ज़बान का भरोसा रखिए, आपके सिवा ये विग्रह कहीं नहीं जाएंगे। आपसे मैंने ज़बान कर दी है, जब तक आप ना नहीं कर देंगे तब तक ना ही मैंने किसी को दूंगी, ना ही इनकी बात मैं किसी से करूंगी, आप निश्चिंत रहिए। और यकीन जानिए बहुत लंबे समय के बाद फिर उनका मैसेज आया कि दीदी वो अब दे दीजिए, तब भी मैं व्यस्त थी। फिर एक लंबे समय के बाद नवरात्रि के पहले मैंने उनको मैसेज किया, मैं कहा देखिए अब तो मैं फ्री हूँ, अगर आपको चाहिए तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं भेज दूँ। खैर उनका मैसेज आया, फिर मैंने जो है वो अब की बार मैंने उनको प्राइवेट से भेजा, सरकारी से नहीं भेजा। सरकारी से पिछली बार बड़ा ही उनका लफड़ा हो गया तो पहुँचा ही नहीं, वो डेढ़ महीने बाद विग्रह पहुँचे हैं। तो खैर फिर मैंने प्राइवेट वाले से उनको कोरियर किए और मैडम इतनी भली हैं, आप यकीन जानिए कि आज तक अगर मैं उन मैडम की बात करूँ, मतलब जैसे मैं अपने लिए कह रही हूँ कि मैं बहुत जबान की पक्की महिला हूँ, मैं बहुत लोलो चोपों की बात नहीं करती, जो बात है वो करूँगी, नहीं है तो नहीं करूँगी। और इसीलिए बहुत सी चीज़ें हैं मेरे साथ, हमारे घर में सब मेरे बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं और यकीन जानिए मेरी इस आदत से सब बहुत डरते हैं। मेरे पास कोई चुगली करने के लिए नहीं आता, कहीं कोई चला जाए मेरे पास नहीं आ सकता। वो जानते हैं कि दीदी से कोई बात कहें, कहीं कोई बात गड़बड़ हो गई ना तो अभी हाथ के हाथ सुना देंगे। और यही नेचर कहीं ना कहीं हस्बैंड का ही है। तो वो इतनी गंभीर और वज़नदार महिला थी, उन्होंने एक बार मुझसे पूछा कि दीदी ये कितने के हैं? मैंने उन्हें एक बार बताया कि जी ये इतने के हैं। उन्होंने कहा दीदी डिलीवरी चार्ज कितना है? मैंने बताया इतना डिलीवरी चार्ज है। और यकीन जानिए एक फूटी कौड़ी का भी उन्होंने मुझसे तोल मोल नहीं किया। जितने पैसे मैंने बताए चुपचाप उतने ही पैसे अकाउंट में डलवा दीजिए। और बाद में उसके बाद तो खैर उन्होंने कहा दीदी बहुत अच्छे विग्रह, क्या काफ़ी तारीफ़ की और अच्छा लगा जानकर। तो देखिए ऐसी स्थितियाँ कभी-कभी जीवन में खड़ी होती हैं तो व्यक्ति के विचार उसकी बातचीतों से पता चल जाते हैं। अब वो बात अलग है कि हम किसी को अपनी मानसिकता से बुरा मान लें। अब मैं अभी आपसे कह दूँ आप तो बुरे हैं, तो बस फिर मैंने मान लिया बुरे हैं। हम विचार नहीं कर रहे हैं सामने वाले के प्रति, हम विचार कर ही नहीं रहे हैं। विचार करेंगे तो सही गलत का फ़र्क पता चलेगा ना, जब विचार करना ही नहीं है तो कैसे पता चलेगा। मैं आपको अपने बारे में स्पष्ट फिर बता देती हूँ। देखिए बेटा, मैं ना झूठ बोलती हूँ, ना झूठ पुनना सुनना पसंद करती हूँ, ना किसी को धोखा देती हूँ, ना ही किसी प्रकार की धोखेबाजी पसंद करती हूँ। और दो चार सौ रुपये के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। आप लोग निश्चिंत रहिए। मैंने <laughs> तब भी कहा था कि मैंने देवी जी का श्रृंगार नवरात्र के पहले कर दिया था, हर वीडियो में बोला है। आप लोगों की कमी इतनी है कि आप लोग वीडियो को वॉच नहीं कर रहे हैं। तो इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें थी, कुछ ऐसी भी बातें थी जो मैंने अभी आपको बताई नहीं। ऐसे भी कमेंट आए थे कि मैंने आपको बोला नहीं, मतलब सिर्फ कहा नहीं है कि मतलब ये जवाब उन्हीं सब लोगों के लिए भी थे। कुछ ऐसे भी कमेंट आए थे जो मैंने कुछ कहा नहीं, मैंने बस इनडायरेक्टली उनको बोल दिया, जो लोगों को समझना होगा वो खुद ही समझ गए होंगे। तो फ्रेंड्स बकाया की तो देखिए डेढ़ साल से मैं आपके साथ हूँ ही।
आप लोग भी समझ रहे होंगे, मेरा नेचर बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे, क्योंकि बहुत फेकपन की बात तो मैं करती नहीं हूँ। और फिर भी अगर किसी को लगता है तो मैं भाई किससे ज़्यादा क्या साबित कर सकती हूँ। तो आज का ज़माना तो इस हिसाब का है कि आप अपनी पूरी गर्दन कटवा दीजिए, उसके बाद भी लोग कहते हैं यार मज़ा नहीं आया, थोड़ा सा और झुक गए होते तो बढ़िया गोल गर्दन कट जाती। तो आजकल का ज़माना तो इस हिसाब से आदमी अपने आप को एक सीमा में ही साबित कर सकता है। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर समझ में आ गई होगी बातें, और अगर नहीं आई तो बताइएगा, मैं दूसरा वीडियो बना दूँगी। तो मैं मिलती हूँ आपसे विदा न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.